हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope सभी बच्चे बहुत अच्छे से क्लासेस को अटेंड कर रहे होंगे। तो चलिएगा बच्चों, आज हम सभी की English Grammar की क्लास नंबर 18 है। तो आज हम सभी बच्चों Part-3 करेंगे ट्रांसफॉर्मेशन का, जिसमें हम सभी लोग ट्रांसफॉर्मेशन में simple to compound, compound to complex और एक्टिव पैसिव वॉइस तथा आप जान पा रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जिसको अफर्मेटिव से निगेटिव, निगेटिव से इंट्रोगेटिव, असर्टिव से एक्सक्लेमेटरी चेंज किया जाता है। ओके, मीनिंग नहीं चेंज होना चाहिए, स्ट्रक्चर भले चेंज हो जाए। तो चलिएगा बच्चों, आज का अपना पहला प्रश्न है, it is time, it is a time to shut the shop. तो आपको याद है ना कि मैंने आपको बताया था इसका स्ट्रक्चर पैसिव वॉइस में रहता है। इट इज़ द टाइम या इट इज़ अ टाइम जो भी रहता है उसको सेम कर दिया जाता है। इसके बाद फॉर के बाद ऑब्जेक्ट लगाया जाता है। फॉर तो होना क्या चाहिए? बिल्कुल सही, डी ऑप्शन करेक्ट है। आप सभी लोग करेक्ट जा रहे हैं, ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट है। ओके, बहुत अच्छे। तो देखिएगा, it is time for the shop to be shut. Okay, मतलब यही समय है दुकान बंद करने का। ओके, बहुत बढ़िया। तो पहला क्वेश्चन आप सभी का एकदम करेक्ट है। Let's come to question number 2। Question number 2 देखा जाए, the sentence in passive voice for open the door. एक सेंटेंस आपको दिया गया है जो है इम्परेटिव सेंटेंस में, इसको आपको पैसिव में चेंज करना है। Your options are let the door be opened, let, let us open the door, the door may be opened, या फिर क्या होना चाहिए, the door is to be opened. तो आपको पता है बच्चों, लेट से जब बनाते हैं तो let plus object plus be plus verb का थर्ड फॉर्म बनाते हैं, तो अपना कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, बी ऑप्शन। ठीक है, बहुत बढ़िया, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, आप देख पा रहे हैं कि लेट इसके बाद no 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 B option नहीं चेंज होगा, ए ऑप्शन में। ठीक है, ए वाले बच्चे आप सभी करेक्ट है, ध्यान दीजिएगा। Let the bore, let the door be opened आपका ये क्वेश्चन नंबर सेकंड में ए ऑप्शन में है। ठीक है, मेरे से जो है 2 मैंने बोल दिया बट 2 नहीं करेक्ट है, ध्यान रखिएगा बच्चों। शुड नहीं यूज होगा और एग्जाम में शुड करके ऑप्शन आपको देगा, मे करके ऑप्शन देगा, बट आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि लेट के बाद ऑब्जेक्ट फिर बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। ओके, चलिएगा क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिएगा, why should they be blamed by you. इसको आपको एक्टिव में चेंज करना है क्योंकि आप जानते हैं एक्टिव से पैसिव वाले क्वेश्चंस और पैसिव से एक्टिव वाले क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बहुत बढ़िया, तो चलिएगा देखते हैं कौन सा करेक्ट होगा।
पहला ऑप्शन कौन सा कह रहा है? पहला ऑप्शन आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल सही। तो देखिएगा लेट इस, ये आपका why should you blame them, तो आपको एक्टिव बनाना है, एक्टिव वॉइस में आपका ए ऑप्शन ही करेक्ट है, ठीक है। वाई शुड यू, शुड को शुड भी कर देते हैं, बाई you को सब्जेक्ट बना देंगे यू, और जो है जो दे था वो देम में चेंज हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट से, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट से रिप्लेस किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का ए ऑप्शन करेक्ट है। ओके बच्चों, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। सी नहीं करेक्ट है क्योंकि इसमें नॉट आ गया है, ओके, इस वजह से। और प्लस इंट्रोगेटिव में हेल्पिंग वर्ब पहले आता है, यहाँ यू पहले आया है सब्जेक्ट। ओके चलिएगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर चलेंगे। इसको आपको बनाना है एक सेंटेंस है, he is believed to have died of malaria. आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है और आपको पता है कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में आपको एडवर्ब क्लॉज के कंजक्शन और नाउन क्लॉज के कंजक्शन, एडजेक्टिव क्लॉज के कंजक्शन यूज करने पड़ते हैं। तो आपको पता है दैट तो चारों में दिया है, ही is believed मतलब यह माना जाता है कि उसकी मृत्यु मलेरिया से हुई। आपको जो है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस देखना है तो एक जो है प्रिंसिपल क्लॉज होता है और दूसरा आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है। आप देख पा रहे हैं कि he is believed that he would died गलत हो गया। यहाँ पर आपको देखना है, यहाँ पर टू हैव को आप अगर वर्ब का सेकेंड फॉर्म मान ले तब भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो it is believed that he died of malaria, यही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन, ठीक ना। सी देखिएगा, malaria is the cause of his death. इसके बाद है people have, people believe that he died of malaria, तो ये सब नहीं करेक्ट होगा, आप ध्यान रखिएगा। क्या करेंगे, ही डाइड ऑफ मलेरिया मतलब उसकी मृत्यु मलेरिया से हुई है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का बी ऑप्शन करेक्ट है बच्चों, ध्यान करिएगा। ओके आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर। Choose the correct transformation of the following sentence after removing to. Okay एक सेंटेंस आपको दिया गया है जिसमें आपको रिमूव करना है टू को। आपको याद है ना कि टू को हटाते हैं सो लगाते हैं, और टू बी या टू प्लस और का फर्स्ट फॉर्म को हटाते हैं तो दैट हो, और प्रेजेंट हो तो can not, और पास्ट हो तो could not. तो किस ऑप्शन में दिख रहा है, तो आपको मिल रहा है बी ऑप्शन में ही, ठीक है। बहुत बढ़िया बच्चे, आप सभी लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का बी ऑप्शन बहुत ध्यान से पढ़िए क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछा जाता है। ओके टॉपिक मेंशन करके पूछेगा तब तो पूछेगा ही, अगर टॉपिक नहीं मेंशन करता है पर्टिकुलर तब भी ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। Okay question number fifth fifth का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत मेहनत कर रहे हैं आप, ऐसे ही मेहनत करते रहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, पे दैट bill at once, मतलब उस बिल को तुरंत पे करो। पैसिव वॉइस में बनाना है। अब आपको याद है ना, मैंने बताया था you should pay the bill at once, बिल्कुल नहीं, आपको देखना पड़ेगा द, द विल, इसके बाद हो जाएगा पे, गलत हो गया, यहाँ पर भी गलत। अगर डी ऑप्शन आप देखें तो आप कह रहे हैं you are advise to pay the bill at once, तुम्हें कहा गया, तुम्हें जो है एडवाइस किया गया, ऑर्डर किया गया। जिस भी सेंटेंस में देखा जाए तो चौथा आपका करेक्ट है, क्योंकि आप जानते हैं you are advised, you are ordered, you are requested करके इम्परेटिव सेंटेंस में ऐसा बनता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। ओके, बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ देख लीजिएगा। Question number seventh, things were sent flying in all directions by the explosion, मतलब कह रहा है change into active voice, means एक सेंटेंस दिया गया है आपको एक्टिव वॉइस में चेंज करना है इसको। अब देखिए थिंग्स वर सेंट मतलब चीज़ें, ठीक है, भेजी गई, फ्लाइंग इन ऑल डायरेक्शंस, कैसे, फ्लाइंग से सभी दिशाओं में, बाय द एक्सप्लोजन, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बाय द एक्सप्लोजन है तो एक्सप्लोजन आपका सब्जेक्ट हो जाएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना पड़ेगा जिसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म आया है सेंट, उसको आपको सेंट फ्लाइंग है तो आपको क्या करना पड़ेगा, वर आया है तो वर को आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि वर्ब का सेकेंड फॉर्म, तो किसमें वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, तो things in all directions flew, ठीक है, फ्लू आपका वर्ब का सेकेंड फॉर्म हो गया। इसके बाद हो जाएगा विद द एक्सप्लोजन, तो यहाँ कौन सा करेक्ट है, बी ऑप्शन करेक्ट है। ओके, एक्टिव वॉइस में बनाना था तो यहाँ पर ये सारे सब्जेक्ट हो जाएंगे, ये वर्ब हो जाएगा और जो है ये आपका ऑब्जेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन एट देखिएगा, Transform the following sentence by changing the adjective into comparative degree. Comparative degree में आपको बनाना है। कह रहा है no other bowler in the eleventh is so good as Rama. आपको याद है कि जब कभी भी आप नो अदर पाएंगे तो पॉजिटिव डिग्री में सो या एज के साथ पाएंगे, तो कंपैरेटिव डिग्री में एनी अदर या ऑल अदर किया जाता है और नो का अपोजिट होता है एनी, तो जिस ऑप्शन में मिले आपको बात कर लेनी है। अगर सी ऑप्शन को देखें तो सुपरलेटिव डिग्री है, अपने को कंपैरेटिव ढूंढना है, और डी ऑप्शन देखें तो यही आपका पॉजिटिव फिर से हो गया है, और ए और बी में आप कंफ्यूज नहीं होंगे, नो अदर पॉजिटिव डिग्री में आता है, एनी अदर या ऑल अदर, मेनी अदर या मोस्ट अदर ऐसे कुछ आएगा तो कंपैरेटिव डिग्री में आता है। ओके, तो मुझे लगता है बच्चे आप सभी का करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर एट का बी ऑप्शन। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी कोशिश। क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे, virtue is its own reward. इसको इंट्रोगेटिव में चेंज करना है कि वर्च्यू अपने आप में एक पुरस्कार है। तो क्या वर्च्यू अपने आप में पुरस्कार नहीं है, ऐसे पूछेंगे तभी ना आएगा कि है। तो आपको मैंने बताया था ना कि जब कभी भी जैसे हो जाए I can help you इस तरीके का सेंटेंस आ जाए और बोले कि आप इसको इंट्रोगेटिव में चेंज करो, तो आपको पता है कि अगर अफर्मेटिव सेंटेंस आपका जो है अफर्मेटिव सेंटेंस पॉजिटिव में हो तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस निगेटिव में बनता है। तो आप देख पा रहे हैं I can help you, तो can I not help you, मतलब क्या मैं तुम्हारा मदद नहीं कर सकता। तो can't I not, can't I help you ऐसे भी एग्जाम में आएगा तो आपको मानना पड़ेगा, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं कि सी ऑप्शन में आपका ये सटीक बैठ रहा है, ठीक है। Has not virtue its reward, ये गलत हो गया। What is virtue reward गलत हो गया। Is not, फिर है वर्च्यू इट्स ओन रिवार्ड, तो आपको मिल रहा है कि नहीं। अगर कहा जाए क्या वर्च्यू अपने आप में पुरस्कार नहीं है, तो है, तो आपको पॉजिटिव में ध्यान देना पड़ेगा। निगेटिव में क्वेश्चन पूछे तो जो है आपका आंसर पॉजिटिव में, और पॉजिटिव में पूछे तो निगेटिव में, ठीक ना। क्वेश्चन नंबर नाइन का सी ऑप्शन, बहुत बढ़िया, सभी बच्चे करेक्ट जा रहे हैं, अपना आंसर करते रहिए बच्चों। क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा, every one is in is dependent, हर कोई स्वतंत्र है। तो, तो अब कोई अगर कहा जाए कि हर कोई स्वतंत्र है, निर्भर है, हर कोई डिपेंडेंट है, तो हर कोई निर्भर है तो कोई स्वतंत्र नहीं है, तभी ना हर कोई परतंत्र है। तो किस में आ रहा है? जैसे अगर कह दिया जाए एवरीबडी is happy, happy, हर कोई खुश है, तो नोबडी is sad, कोई दुखी नहीं है, इसका मतलब हर कोई खुश है। तो आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही। तो क्वेश्चन नंबर टेन में आप भी बी कर लीजिएगा। Every one is not independent, हर कोई इंडिपेंडेंट नहीं है, अगर आप ऐसे करते हैं तो हर कोई डिपेंडेंट है। लेकिन आपको बच्चों ध्यान रखना पड़ेगा कि जो है एवरी वन का उल्टा नो वन या नो बडी होता है और डिपेंडेंट का उल्टा इंडिपेंडेंट होता है, तो दोनों का उल्टा करेंगे तभी होगा, अदरवाइज आप ध्यान रखिएगा एवरीबडी, एवरीथिंग और आपका जो है एवरी वन, ये सब पॉजिटिव वर्ड हैं, इनका प्रयोग कभी भी निगेटिव सेंटेंस में नहीं किया जाता है। कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। तो क्वेश्चन नंबर टेन का बी करेक्ट है। ओके, इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ देख लीजिएगा। The negative of I have seen you somewhere before is, कह रहा है कि मैंने आपको कहीं देखा है, तो मैंने आपको कहीं देखा है यहाँ पे कह रहा है, और आपको बनाना है निगेटिव सेंटेंस। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि मैंने कहीं आपको कभी नहीं देखा है, तो इसका मतलब कहीं देखा है।
तो I have not seen you somewhere before, ये अगर करेंगे तो गलत हो जाएगा। सीधे सीधे आपको निगेटिव सेंटेंस बनाते समय आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि देखिए एनी का प्रयोग एनीथिंग हो, एनी वेयर हो, एनी बडी हो, एनी वन हो, इसका प्रयोग या तो आप निगेटिव सेंटेंस या तो इंट्रोगेटिव में करते हैं, इसका प्रयोग पॉजिटिव में नहीं होता। अब आप देखिएगा नॉट है तो सम कैसे आ सकता है, गलत हो गया ना, एनी आना चाहिए था। बी में भी ऐसा कुछ नहीं है, सी ही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी भी इनकरेक्ट है। I have not seen you anywhere before, मैंने आपको क्या कहीं नहीं देखा है, तो नहीं कहीं तो देखा है, समझ पा रहे हैं ना। एनी का प्रयोग हमेशा पॉजिटिव सेंटेंस में ना होकर के निगेटिव या इंट्रोगेटिव में होता है, लेकिन वहीं सम का प्रयोग आपका अफर्मेटिव में होता है। ओके, बहुत बढ़िया, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ सी आपका करेक्ट होगा। ऐसे क्वेश्चंस बच्चों एग्जाम में पूछता है, ठीक है, और आप ऑप्शन देख के कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए आपको प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, the active transformation of I was kept by kept awake by the noise of the traffic is the traffic. तो कह रहा है कि मैं जगा दिया गया ट्रैफिक के शोर से, तो ट्रैफिक के शोर ने मुझे जगा दिया, सीधे आप एक्टिव बना लें तो आपका बनना चाहिए the noise of traffic kept me awake. किस ऑप्शन में है? ए ऑप्शन में देखिए गलत हो गया, ट्रैफिक नॉइज कर दिया है, आपको जैसे दिया गया स्टेटमेंट होगा वैसे उतारना पड़ेगा। बी ऑप्शन करेक्ट हो जा रहा है, सी भी और डी भी दोनों इनकरेक्ट है। The noise of traffic kept me awake, मतलब तो यहाँ पर मी जो था आई बन गया और केप्ट आपका वॉच के साथ थर्ड फॉर्म बन गया पैसिव वॉइस में, आपको एक्टिव ढूंढना है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का बी ऑप्शन करेक्ट है। बच्चों बहुत ध्यान से करिएगा, ऑप्शंस देख करके ही तो गलतियां होती हैं और ऑप्शन से ही आंसर निकलता है। ओके, तो बहुत बढ़िया, चलिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन को ध्यान से करिएगा। कह रहा है the summon the fire brigade, summon माने होता है बुलाना, ठीक है, कहते नहीं है कोर्ट से सम्मन आया है, तो सम्मन माने होता है बुलाना, तो सम्मन द फायर ब्रिगेड माने फायर ब्रिगेड बुलाओ। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, अगर आप लेट से बनाएंगे तो हो जाएगा let the fire brigade be summoned, ठीक है, बी सम्मन्ड मिल गया ना, किस में है, अब ऑप्शन देख लीजिए, मीन्स आपको बनाने आ गया। सम्मन नॉट फायर ब्रिगेड गलत हो गया। दूसरा देखो वाई सम्मन्ड, ये भी गलत हो गया। अगर आप तीसरे ऑप्शन पर चलेंगे तो let the fire brigade the summoned, इसको आप यहाँ पर द को हटा के बी बना दें तो सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। समझ पा रहे हैं ना बच्चे। कॉल नॉट तो गलत हो गया। Let the fire brigade be summoned तो मतलब सम्मन ब्रिगेड को बुलाओ। जैसे ओपन द डोर तो let the door be opened, इसी प्रकार से। ओके, बहुत अच्छे लेट वाले क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके जाएं बच्चों, एग्जाम में पूछता है बहुत सारा, क्योंकि आप लेट वाले से ही तो कंफ्यूज होते हैं, बाकी तो आपको आसान लगता है। नेक्स्ट देखिएगा, please walk on the right, मतलब दाएं से चलो या सही दिशा में चलो। तो प्लीज़ do not walk गलत हो गया। आपको you are requested to कहीं मिल जाए तो आप ढूंढ लीजिएगा। ये गलत, ये गलत, ये गलत, डी वाला आपको मिल रहा है, you are requested to walk on right, मतलब सही तरीके से सही दिशा में चलो। ओके, बहुत अच्छे, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का डी करेक्ट है। आगे बढ़ जाएंगे, spot the correct passive form of the following sentence. They asked me my name, मेरा नाम उन्होंने मुझे पूछा। तो पैसिव वॉइस बनाना है तो आप देखिए ये सब्जेक्ट हो गया, बच्चे कंफ्यूज नहीं होइएगा, ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। ये सब्जेक्ट, ये वर्ब, ये एक ऑब्जेक्ट, ये दूसरा ऑब्जेक्ट, ये आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और ये आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। अगर आप इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को जो है आगे लाते हैं तो I was asked हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हो जाएगा by name, my name by them लिखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो अब देखिएगा my name was asked me by name, अब ऐसे नहीं होता, कॉमा भी लगा है, गलत हो गया। I was asked my name यही सही हो गया, मेरा नाम जो है पूछा गया। बाय देम आप लिखने की आवश्यकता नहीं है। मी वाज आस्क्ड तो बिल्कुल गलत हो गया। My name was ask from me ये भी तो बिल्कुल गलत हो गया। तो आप देख पा रहे हैं ना कि कैसे आप आंसर जो है ऑप्शन से ही आंसर ढूंढते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बी करेक्ट है। ओके, बहुत बढ़िया। चलिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं। Combine the following pair of the sentence into a complex sentence. आपको बनाना पड़ेगा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। तो दो अलग अलग सेंटेंस है, देखिएगा। They are poor, वे गरीब हैं, वे हमेशा नीटली ड्रेस्ड पहनते हैं, कि मतलब गरीब होने के बावजूद भी वे साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं। यद्यपि कि वे गरीब हैं फिर भी साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं। ऐसे ही तो आप हिंदी में बोलते, चूँकि वो गरीब हैं फिर भी वो इस तरीके से बोलते हैं। अब ऑप्शन देख लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में सबॉर्डिनेट क्लॉज लगता है। सबॉर्डिनेट क्लॉज के तीन प्रकार हैं, नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव क्लॉज और एडवर्ब क्लॉज। एडवर्ब क्लॉज के ही सारे कंजक्शन आपको यूज़ करने पड़ेंगे। तो देखिएगा ऑप्शन से देखा जाए, पहला ऑप्शन कह रहा है though they are poor they are always neatly dressed, यद्यपि वे गरीब हैं फिर भी वे इन नीटली ड्रेस्ड, ये सब आपको कुछ नहीं करना पड़ता। देखिएगा they are too poor to be dressed, ये इतनी पुअर हैं, दो पुअर आ गया गलत। सो पुअर are गरीब हैं इसलिए नहीं, बिल्कुल नहीं। Since they are poor they are, अब यहाँ पर देखिए चूंकि वे गरीब हैं इसलिए नहीं, ये भी नहीं सही होगा, पहला ही सही होगा, ठीक है। पहला क्यों सही होगा बच्चों, ध्यान रखिएगा। यद्यपि वे गरीब हैं फिर भी, यहाँ पर आप एक लगा दीजिए कॉमा, आपका काम हो जाएगा। चूँकि वे गरीब हैं इसलिए जो है साफ़ सुथरा कपड़ा पहनते हैं, तो ये गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। यद्यपि वे गरीब हैं फिर भी, ऐसे बोलते हैं ना आप, तो यद्यपि दो ऑल दो इसके साथ या तो यट आएगा, आपको याद है ना, दो अगर आपको कहीं मिल जाए या ऑल दो मिल जाए, ठीक है, ऑल दो मिल जाए तो आप या तो यट का प्रयोग करते हैं, यट ना मिले तो कॉमा लगाते हैं, तो यट नहीं मिला तो कॉमा का प्रयोग करके आप ए ऑप्शन करेक्ट कर देंगे, ठीक ना। तो यहाँ पर आपका जो है हो जाएगा, सेंस नहीं करिएगा, ध्यान से करिएगा बच्चों, यहाँ पर दो हो जाएगा, T H O U G H, ठीक ना। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आप कर लीजिएगा ए ऑप्शन, ठीक है, बहुत अच्छे, आगे बढ़ जाएंगे। Question number seventeen, everyone knows him, हर कोई उसको जानता है, तो कौन उसको नहीं जानता, इस तरीके से आप करेंगे। तो इंट्रोगेटिव बनाना है तो is he knows to anyone, ये गलत हो गया, नॉट लगाते हुए बात करना पड़ेगा आपको। नोज not every one, ये गलत हो गया। Does not know him everyone, ये भी गलत हो गया, क्योंकि वह जानता है ना, एवरी वन नोज हिम, हर कोई उसको जानता है, तो does everyone knows him अगर आप ये करते हैं सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का, ठीक है, तो यहाँ पर सही तरीका आपका does not know him everyone, ठीक है, does everyone know him, अगर आप does everyone know him करें तब जो है does not know him everyone, यही आपका करेक्ट होगा जाएगा, ठीक है, does everyone know him. अब यहाँ पर नॉट नहीं आया है, आपको बताए थे ना कि नॉट आना चाहिए, तो आपका यहाँ पर जो है does everyone not know him, इस तरीके से, क्या हर कोई उसको नहीं जानता, तो आपका डी करेक्ट हो जाएगा, हर कोई जानता है। ध्यान रखिएगा सी क्यों नहीं करेक्ट है बच्चों, सी का मीनिंग निक-, निकल रहा है does not know him everyone, हर को, जो उस, वह हर किसी को नहीं जानता, यहाँ पे कह रहा है हर कोई उसको जानता है, तो डज एवरी वन not, क्या हर कोई उसको नहीं जानता, तो आपका आंसर मिलेगा जानता है। ये वाला मीनिंग ध्यान, ध्यान देना है ना, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का D. Okay, question number eighteen देखिएगा, एवरीबडी लव्स मिस्टर ब्राउन, तो क्या करेंगे, एवरीबडी लव्स मिस्टर ब्राउन, तो इसको पैसिव वॉइस बनाना था, तो मिस्टर ब्राउन is loved मिल जाएगा तो आप करेक्ट कर लीजिएगा। ए में नहीं है, बी में नहीं है, सी में है, ठीक है, डी में भी नहीं है, क्योंकि मिस्टर ब्राउन को आप आगे लाएंगे, क्योंकि आप जानते हैं ना सब्जेक्ट, इसके बाद आपका आप देखते हैं ना कि सब्जेक्ट होता है और ऑब्जेक्ट होता है, तो पैसिव वॉइस बनाते समय सब्जेक्ट वर्ब को रिप्लेस करते हैं। तो Mister Brown is loved by everybody, मतलब हर कोई मिस्टर ब्राउन को चाहता है, पसंद करता है। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का सी ऑप्शन, ठीक है, बहुत बढ़िया। Let's come to question number nineteen, the interrogative of you had a comfortable journey, तो क्या तुम्हारे पास एक कंफर्टेबल जर्नी थी या तुमने एक कंफर्टेबल जर्नी, जर्नी किया, यात्रा किया, तो क्या तुमने एक कंफर्टेबल जर्नी जर्नी नहीं किया। तो ये जो हैड है ना, ये सब्जेक्ट के बाद पास्ट इंडिफिनिट का वर्ब का सेकेंड फॉर्म है। जैसे अगर आपको बोलना हो मेरे पास पाँच रुपए थे, तो आप बोलोगे ना I had five rupees, ठीक। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, You had जो था वो हैव का सेकंड फॉर्म है, तो इसका करेक्शन होना चाहिए डिड, इसके बाद you not have, यही करेक्ट होना चाहिए। कंफर्टेबल जर्नी, तो आंसर आपका आएगा यस। क्यों, क्या तुम्हारे पास कंफर्टेबल जर्नी नहीं, जर्नी नहीं थी? तो थी, तो आपका ये कन किस ऑप्शन में है? तो देखिए फोर्थ में है, लेकिन यहाँ नॉट नहीं लगा है, आपको नॉट लगा देना पड़ेगा, ठीक है। Did you, इसके बाद have, did you not have, correct, सही तरीका इसका ये बनेगा। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ did you not have a comfortable journey, okay, question mark के साथ, ओके, सब्जेक्ट, इसके बाद उसके बाद नॉट लगाते हैं, ओके, बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लीजिएगा। I can never forget you, मैं तुम्हें कभी नहीं भूल सकता, तो क्या मैं कभी तुम्हें भूल सकता हूँ? तो प्रेजेंट है, इसको देख लीजिएगा इधर से, ठीक है, देखिए प्रेजेंट है, I can, present में आपको मिल रहा है ना, I can never forget you, मैं तुम्हें कभी नहीं भूल सकता, तो क्या मैं तुम्हें कभी भूल सकता हूँ, इस तरीके से आएगा। तो can I never forget you, तो यहाँ पर एवर आप कर दीजिए, इस नेवर का ये हटाइए क्योंकि नेवर का उल्टा एवर होता है। Can I ever forget you, क्या मैं तुम्हें कभी भूल सकता हूँ, आंसर आएगा नेवर, कभी नहीं, तो I can never forget you, okay. इस तरीके से आप बच्चों ध्यान करिएगा, जो भी हेल्पिंग वर्ब रहेगा हेल्पिंग वर्ब सेम रहेगा, ओके। तो चलिएगा आप लोग जो है ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहिए, क्लास में बने रहिए। क्लासेज कैसी लग रही है ये ज़रूर आप बताइएगा, और किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो बताइएगा, हम फिर से एक्सप्लेन कर देंगे। बाकी बच्चों प्रैक्टिस करते रहिए क्योंकि एग्ज़ाम में प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होता है। पढ़ना जितना महत्वपूर्ण है उतना ही महत्वपूर्ण है रिवीजन करना, okay. Thank you, thank you so much for giving you a lots of time, thanks a lot. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।